अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है NASIR ABBAS और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल VUBWN। आज की इस वीडियो में हम CS610 practical की assignment 1 के सोल्यूशन के बारे में देखेंगे। इसमें हमें एक टास्क दिया हुआ है, दो टास्क वैसे दिए हुए हैं। टास्क नंबर वन में वो कहती हैं you are an IT support technician for XYZ corporation. You have to receive a ticket from a team member who is experiencing network connectivity issue on their workstation. To troubleshoot, you need to verify their IP configuration details, including IP address, subnet mask, gateway, DNS server, MAC address. You have been asked to perform this uh, check in command prompt on Windows platform. तो इस टास्क का जो पहला आपके पास क्वेश्चन है वो कहता है which command you will use to check all the configuration of the system. इसके लिए जो हमारे पास आंसर बनेगा वो हमारा जो आंसर है, जो हमने कमांड देनी होती है वो होती है आईपी कॉन्फ़िग और स्पेस यहाँ पे स्लैश आल। ठीक है, ये वाली कमांड हमें देनी पड़ती है। इस कमांड को हमने रन करवाना होता है अपने सिस्टम के ऊपर और स्क्रीनशॉट आपने यहाँ पे लगाना है। ठीक है, तो हम चलते हैं कमांड प्रॉम्प्ट के ऊपर। सी एम डी आपने यहाँ पे सर्च करना है, सी एम डी आपके पास आ जाएगा। यहाँ पे आपने लिखना है I P config slash space all. ठीक है, तो ये आपके पास एक स्क्रीनशॉट बन के आ जाएगा। ठीक है, हर बंदे का ये अपना स्क्रीनशॉट होगा, तो आपने अपने अपने सिस्टम से स्क्रीनशॉट लेना है। ये वाला स्क्रीनशॉट और वो कमांड आपने पेस्ट करनी है। ये आपका क्वेश्चन नंबर वन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू में वो कहते हैं Imagine a university library where a star topology network is set up to manage various library operations and resources. At the center of this network, there is a main server in the librarian office controlling and overseeing all connected system within library. Five different nodes represents uh, system and resources distributed throughout the library. Below are the topology design. ये topology हमें डिज़ाइन दिया हुआ है। इस टोपोलॉजी की मदद से हमने एक स्टार टोपोलॉजी को क्रिएट करना है। आपका जो टास्क है वो कहता है using Cisco Packet Tracer design and structure this part star topology topology according to the described university library network. Configure each device to connect properly to the main server. ठीक है, हमने क्या करना है, हमने वैसे तो टोपोलॉजी ही क्रिएट करनी है, कॉन्फ़िगर उसको करें ना करें उसका कोई भी मसला नहीं है। आपने पैकेट ट्रेसर डाउनलोड कर लेना है, वो आप इस वेबसाइट ऊपर जाएं I get into P C dot com, यहाँ पे सर्च करें आप विजियो, और विजियो सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे सिस्को पैकेट अपना सिस्को सर्च करना है, सिस्को, तो ये आपको एक सिस्को पैकेट ट्रेसर का यहाँ पे टूल आपको डाउनलोड करके दे देगा। ठीक है, तो हम चलते हैं इस इसको पैकेट ट्रेसर की जानिब। सबसे पहले जो हमें यहाँ पे बताया हुआ है उन्होंने, वो कहता है कि आपके पास सेंट्रल स्विच होना चाहिए। तो सेंट्रल स्विच हम यहाँ से ले लेते हैं। तो ये आपके पास एक स्विच है, ठीक है, सेंट्रल स्विच। यहाँ से आप अपना आ, सर्च भी कर सकते हैं, ठीक है, कि स्विच कौन सा यूज़ करना है। यहाँ पे आप एक स्विच यूज़ करें, ठीक है, ये आपके पास एक स्विच आ जाएगा। फिर इसके बाद आपने क्या करना था, आपने नोड वन, नोड टू, ये आपके पास कंप्यूटर होंगे, पांच कंप्यूटर आपने बना लेने थे, ठीक है। तो स्विच के अंदर सबसे पहले आपने अपनी आईडी देनी थी, इसका लेबल अपनी आईडी के तरीके से ही करना था, तो हम इसको लेबल दे देते हैं, ठीक है। तो B C one two three four five six seven, जो भी आपकी यहाँ पे आईडी है वो यहाँ पे आपने लगा देनी है, ठीक है, क्योंकि आपने स्टार टोपोलॉजी बनानी है। स्टार टोपोलॉजी आपकी कैसे बनती है, वो स्टैरिक फॉर्म में ही बनती है, ठीक है। यहाँ पे आपके पास फिर एंड डिवाइसेस हो जाएंगी, ठीक है, जो कि नोड वन, नोड टू उनका नेम लिखना है आपने। तो हम पांच यहाँ पे नोड बना लेते हैं, कंट्रोल सी इसको कर लेते हैं हम यहाँ पे, कंट्रोल सी और वी, ये आपके पास आ जाएगा। फिर ये ये आपके पास आ जाएगा, ये आपके पास आ जाएगा और ये आपके पास आ जाएगा, ठीक है। इसको इन, इस तरह से रखना है कि ये स्टार टोपोलॉजी में आपको नज़र आते रहें, ठीक है। तो ये आपके पास आ जाएंगे, ठीक है। इनको आपने नेम देना है, फिर नेम आप किस तरह से देंगे इनको, डबल क्लिक करें आप, ठीक है, और इनकी कॉन्फ़िगरेशन में जाके डिस्प्ले नेम इसको, ये हमारा नोड वन था तो हम इसको नोड वन देते हैं, ठीक है, या फिर यहीं पे ही डबल क्लिक करके इसको दे दें। ये आपका नोड टू है, आ, ये आपका नोड थ्री है, ठीक है, ये आपका नोड फोर बन जाएगा, नोड फोर, और ये आपका यहाँ पे नोड फाइव बन जाएगा, ठीक है। फिर आपने इनको कनेक्शन भी देना है, कंसोल कनेक्शन आप देंगे इसके लिए, तो ये आपका कंसोल कनेक्शन आएगा स्विच से लेके, ठीक है, यहाँ पे आप इसको ड्रैग करेंगे स्विच से लेके यहाँ पे आप फास्ट ईथरनेट लगा दें, ठीक है, यहाँ तक आपका ये कनेक्शन आ जाएगा, ठीक है। दूसरा भी आप यहाँ पे दे दें स्विच से लेके यहाँ तक, अच्छा ये आपके पास कनेक्शन ये वाला आपने देना है, ठीक है, एक ही तार आपने यहाँ पे लगानी है, यहाँ पे आपने इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, फास्ट इथरनेट, और यहाँ तक ये आपके पास ये आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका ये आ जाएगा और इसको भी आपने यहाँ तक लगा देना है, यहाँ पे भी आप लगा दें, ठीक है, यहाँ पे भी आप लगा दें, ठीक है। ये आपकी एक स्टार टोपोलॉजी इस तरह से बन जाएगी। अब इसके ऊपर आपने वैसे आईपी एड्रेस वगैरह देने होते हैं ताकि इनको आप आईपी असाइन कर सकें, ठीक है। वो किस तरह से दिए जाती हैं, वैसे अगर आप देना चाहती हैं तो दे दें, नहीं देना चाहते तो यहाँ पे नहीं दे दें, क्योंकि इसमें जो आपके पास चीज़ आएगी या फिर जो आपने यहाँ पे स्क्रीनशॉट वगैरह लेना है आपने इनका, वो आपने जस्ट इसी का ही देना है जो आपकी स्टार टोपोलॉजी है, ठीक है। अगर आप इनको आईपी एड्रेस असाइन करेंगे तो भी आपका ये ठीक हो जाएगा। अगर ये आप असाइन नहीं करना चाहते तो वैसे ही ये कनेक्टेड हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है। आपने इनका स्क्रीनशॉट लेना है स्निपिंग टूल की मदद से, और ये वाला कंट्रोल सी, और यहाँ पे अपनी आईडी के साथ यहाँ पे आपने इसको कंट्रोल वी करना है अपना यहाँ पे, ठीक है, जो आपके टास्क यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपने जस्ट एक डिज़ाइन का स्क्रीनशॉट ही लेना है, ठीक है जी। तो ये आपके असाइनमेंट का सलूशन था।